एंड welcome. मैं यानी प्रकाश अवस्थी कानपुर वाला। प्यारे दोस्तों, बहुत मोहब्बत से पढ़ेंगे और बहुत अच्छे से सीखेंगे इस क्वेश्चन को। ये क्वेश्चन क्या कहता है इसको जानते हैं, इसको जानते हैं। कहता है if 27x plus Y का whole cube plus x minus y का होल क्यूब बराबर this one, और इसका मान बताइए। हो सकता है इसके चारों ऑप्शंस गलत हो, लेकिन देखा यह जाए कि जब मैंने इस क्वेश्चन को सर्च किया और मैंने देखा तो आंसर चार पे टिक है ओरिजिनल पेपर में। जी हाँ, लेकिन कहीं ना कहीं उनकी मिस्टेक हुई होगी, ऐसा मुझे लग रहा है। बाकी देखते हैं सॉल्व करके। 27 लिखा हुआ है x plus Y का होल क्यूब, तो क्या मैं इसे ये लिख सकता हूं थ्री एक्स प्लस वाई का और होल क्यूब, क्या मैं इसे लिख सकता हूं? तो आप कहोगे हां सर, क्योंकि तीन का क्यूब 27, ये होल क्यूब होगा। साथ ही साथ इसे x minus Y का मैं होल क्यूब लिख रहा हूं, किसी को कोई आपत्ति नहीं। याद रहे इसका आंसर मुझे जो लग रहा है वो एरर है ओरिजिनल क्वेश्चन में। तो हर बच्चा फाइल करता है, सभी जानते हैं, किताबों में मिसप्रिंट होते रहते हैं, बाकी देखेंगे। प्यारे दोस्तों, A cube plus B cube का फॉर्मूला जो आप हमसे अच्छे ज्यादा जानते हो, A plus B, A square plus B square minus का ए बी होता है। पहले बोलो हाँ। इसको देखते हुए जब इसका फॉर्मूला आप लगा रहे होगे तो आपने देखा होगा पहले इन दोनों को जोड़ा जा रहा होगा, यानी थ्री एक्स ऐसे, three y x minus y. जब अंदर की ओर जाएंगे तब आप देखेंगे थ्री एक्स प्लस वाई और ये पूरे का होल स्क्वायर है, क्योंकि ए स्क्वायर तो ये हमारे लिए पूरा ए स्क्वायर है। ऐसे ही बी एक्स माइनस वाई का whole square minus A B, यानी थ्री एक्स प्लस वाई और एक्स माइनस वाई। जब आप किताब को देखेंगे सही से तो किताब वालों ने भी यही लाइन लिखी है, ये ऐसे ही लिखा है, बट जब वो सॉल्व कर रहे थे तो वो उन्होंने तीन ही का इंटू कर दिया है, जबकि नाइन का होगा। और वही हाल एग्जाम में हुआ होगा, जिसने ये पेपर बनाया होगा तो वहां पर मिस्टेक उसने की है, मुझे ऐसा लग रहा है। बाकी देखते हैं प्यारे दोस्तों। अब देखो ये थ्री एक्स और एक्स यानी फोर एक्स हो गया और ये टू वाई हो गया, यानी टू कॉमन ले लोगे तो देखो टू एक्स प्लस वाई, यानी ये चीज तो आपको मिल गई। अब ये चीज बनना है, यहां बड़े आराम से देखो जब इसको खोलोगे, ये पूरे का होल स्क्वायर है क्योंकि ये ए स्क्वायर है, तो तीन का स्क्वायर नौ, ब्रैकेट में x square plus y square plus का टू एक्स वाई हो जाएगा, बाकी में x square plus y square minus का टू एक्स वाई होगा, और यहां पर माइनस का थ्री एक्स स्क्वायर हो जाएगा और minus minus plus three y square हो जाएगा। अभी बहुत संयम रखना है, ऐसे क्वेश्चन बहुत आए हुए हैं। तो देखा जाए ये चीज तो ऑलरेडी ये है तो कोई दिक्कत नहीं, सारा खेला इसी से है। तो देखो नाइन एक्स स्क्वायर नौ एक दस, दस में से तीन गया सात, यानी सेवन एक्स स्क्वायर हो गया। नाइन वाई स्क्वायर और एक दस, दस तीन, दस तीन बारह वाई स्क्वायर और नौ दूनी अट्ठारह, अट्ठारह में से दो गया यानी सोलह एक्स वाई। इसका कंपैरिजन जब उससे करोगे बच्चा तो ये चीज आपके लिए ए हो जाएगी जो कि सात हो गई, ये चीज बी हो जाएगी जो कि सोलह हो गई, और ये सी हो जाएगा जो कि बारह हो गया, जो कि बारह हो गया। अब उठा के रखो, ए सात बी माइनस सोलह है और धैर्य रखो, थोड़ी गहरी सांस लो, नौ तीन बारह एक तेरह, ये तेरह वाई स्क्वायर होगा, ये तेरह है। तो ए सात बी सोलह है और सी क्या है, तेरह है। तो आंसर चार आया, यानी जब मैं सॉल्व कर रहा था तब मैं ही मिस्टेक कर रहा था, पर कोई मिस्टेक नहीं हुई। तो क्षमा प्रार्थी, कभी-कभी ऐसा होता है। तो इसका आंसर चार बिल्कुल सही है। हां, जो ये एसएससी की किताब में जिससे हम बता रहे हैं वहां मिसप्रिंट है, ये बात याद रखना मेरे प्यारे दोस्तों। आंसर बिल्कुल चार सही है, जो जिस किताब से पढ़ा रहे हैं वहां मिसप्रिंट है, ठीक है। तो चीजें आप समझदार हैं, तो कभी-कभी ये नहीं होता है कि खुद अगर सॉल्व कर रहे हो तो कभी-कभी मैटर होता है। तो ये क्वेश्चन प्यारा था जो कि आपको बता दिया गया, बिल्कुल सही आंसर है इसका, चार ही होगा। चलिए, किताब में मिसप्रिंट है।
दोस्तों चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ये क्वेश्चन भर भर के सभी एग्जाम में आते हैं, चाहे railway का एग्जाम हो चाहे एसएससी का, इसका आना बिल्कुल फिक्स हो गया। क्या होता है? इफ यदि, इफ यदि आ, नहीं, इसका फंडा हमने आपको बताया था, a cube plus B cube plus C cube minus का थ्री ए बी सी, जो कि बराबर होता है किसके, A plus B plus C के, और साथ ही साथ बच्चों होता है किसके, A plus B plus C का होल स्क्वायर माइनस का थ्री ब्रैकेट में A B plus B C plus C A, ये चीज होती है। अब आप देखो तीनों का योग ये आठ है, यहां तीनों तो आठ का स्क्वायर चौसठ होगा माइनस तीन गुणे ग्यारह, आठ ऐसे आया, चौसठ में तैतीस गया तो कहीं ना कहीं चौसठ में तैतीस तो इकतीस आ रहा है, इकतीस गुणे आठ यानी आठ ऐसे, 248 is the right answer. इस क्वेश्चन का आंसर 248 होगा। क्या आपको ये क्वेश्चन समझ में आया? सभी लोग युद्ध स्तर पे कमेंट कीजिए एक बार, जिससे मैं समझ जाऊं कि लाइव चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं आ रही है। ठीक है, 248 is the right answer. अब जो ये क्वेश्चन है बच्चा, ये वो क्वेश्चन अभी आएंगे सीरीज के, ये आसान क्वेश्चन है और ये एसएससी के साथ साथ railway में भर भर के आते हैं और छोटी छोटी चीजें पूछी जाती हैं, हल्का हल्का क्वेश्चन पूछा जाएगा। और आप सारे क्वेश्चन अभी देखेंगे तो एनटीपीसी के एग्जाम में भी कुछ क्वेश्चंस ऐसे ही पूछे गए होंगे। ठीक है, बहुत संयम से सीखेंगे। क्या है देखो, कहता है the coefficient of x in x minus three y का होल क्यूब, यानी x minus three Y का होल क्यूब, तो इसका होल क्यूब करना है और उसमें x का गुणांक चाहिए उन्हें, तो आप होल क्यूब कर लो। कैसे, x cube ऐसे, तीन का क्यूब सत्ताईस वाई क्यूब हो गया, साथ ही साथ थ्री ऐसे रखोगे, x इंटू थ्री वाई ऐसे रखोगे और x minus three Y ऐसे लिखोगे। यहां देखेंगे तो x cube ऐसे लिखेंगे, ट्वेंटी सेवन वाई क्यूब ऐसे लिखेंगे। इस चीज का अंदर गुणा कर दो तो ये हो गया माइनस का नाइन एक्स स्क्वायर वाई और माइनस माइनस प्लस सत्ताईस एक्स वाई स्क्वायर।
अब क्वेश्चन में हमसे क्या कह रहा है बच्चा, उसको समझो। X का गुणांक मतलब यहां पर x की पावर वन होनी चाहिए, यहां तीन है, यहां x है ही नहीं, यहां x square है, x की पावर वन ये है, तो इसका गुणांक कौन सा होगा, ये दोनों होंगे, यानी 27y square is the right answer. याद रहे ये क्वेश्चन जब पेपर में आया बच्चा घबराया, कुछ नहीं था, बेसिक क्वेश्चन है। प्यार से पढ़िए, हमारे साथ पढ़िए। सभी लोग सेशन को लाइक और शेयर कर सकते हैं सपोर्ट और प्यार में। जैसे ये क्वेश्चन है, अब आप खुद से करके देखो। देखिए मैं तरीके तो बहुत जानता हूं इसके, और मैं सोच रहा हूं तरीका भी बताया जाए। रीजन क्या है, अभी ये तीन पावर है, अगर पेपर में पांच पावर होती तो बच्चा क्या करेगा, ये भी तो एक मैटर है। सात पावर होती तो बच्चा क्या करेगा, और हर बार कुछ ना कुछ नया आ सकता है। ठीक है, तो ऐसा करते हैं, थोड़ा सा ज्ञान दिया जाए। प्यारे दोस्तों, आपने एक चीज सुना होगा, पास्कल ट्रायंगल। पास्कल में जैसे वन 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 वन, दोनों का योग दो एक, फिर इन दोनों का योग तीन, इन दोनों का योग तीन, ये एक, ये इन दोनों का योग चार, इन दोनों का योग छह, इन दोनों का योग चार, ये एक, ये एक, दोनों का योग पांच, ये दस, दोनों का योग दस, ये पांच और ये एक। पहले बोलो हाँ। दोस्तों, जब इन सारी चीजों को हम जानते हैं मगर प्यार से, तो अब इस पे थोड़ी चर्चा कर ली जाए। एक्चुअल में जब आप a plus B लिखोगे तो यहां एक एक पावर है, कोई दिक्कत नहीं। अब जैसे यहां पर है तो a का स्क्वायर ऐसे, अब a की पावर कम होगी तो a आएगा साथ में b, देखो वन वन है, और फिर उसके बाद a gap तो b square, यहां टू, तो ये a plus B का होल स्क्वायर हो गया। अब जैसे क्यूबिक में लिखना होता है a plus B का होल क्यूब, जिसे कहते हैं कि अगर सर बताइए a plus B का होल क्यूब, तो पहले a cube लिखो, फिर थ्री ए स्क्वायर, अब b, फिर थ्री ऐसे लिखोगे ए बी स्क्वायर और ये बी क्यूब। अब जैसे कभी कह दे कि भैया a plus B की पावर चार लिखो, आज से आप सीख जाओ, पहले a की पावर चार लिखो, फिर चार ऐसे, फिर ए क्यूब बी आ जाएगा, फिर छह ऐसे ए स्क्वायर बी स्क्वायर आ जाएगा, फिर चार ऐसे ए बी क्यूब होगा और बी की पावर फोर होगा। ये वो तरीका बता रहे हैं जो आपका भविष्य बदल सकता है, बाकी जिसकी जैसी श्रद्धा। याद रहे, कोफिशिएंट के क्वेश्चन अगर आ गए पांच पावर, सात पावर, छह पावर, तो आप ऐसे कर सकते हो। बाकी बहुत तरीके, ऐसा नहीं कि यही है, और भी तरीके होते हैं, उन्हें हम आने वाले समय में भी बताएंगे। वो बाइनोमियल थ्योरम के हिसाब से फिर होता है, ठीक है। तो a plus B की पावर, a plus B का होल पावर पांच, तो ये पूछा जाए ये चीज। तो अब आप देखो जैसे ये चीज है तो कैसे लिखोगे, ए की पावर पांच, फिर पांच, ए की पावर फोर बी, फिर दस ऐसे लिखेंगे, ए क्यूब बी स्क्वायर, फिर दस ऐसे लिखेंगे, ए स्क्वायर बी क्यूब, फिर फाइव ऐसे लिखेंगे, ए बी की पावर फोर और बी की पावर फाइव। बोलो मगर प्यार से। आशा है ये चीज आप लोग सीख रहे होंगे और समझ रहे होंगे। पहले बोलो हाँ, ठीक है। तो इन छोटी छोटी चीजों को जब आप सीखेंगे तो आपको क्या मिलेगा, बेनिफिट होगा, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं और अपने क्वेश्चन में फोकस करते हैं। हमसे कहता है कि टू वाई माइनस फाइव का होल क्यूब बताइए। दोस्तों इसका होल क्यूब क्या होता है, अब चाहो तो आप उस पैटर्न को फॉलो कर लो या सीधे कर लो जैसे आप जानते हो। तो ये हो जाएगा एट वाई क्यूब माइनस का एक सौ पच्चीस माइनस का थ्री ऐसे टू वाई इंटू फाइव और टू वाई माइनस फाइव। देखा जाए एट वाई क्यूब ऐसे आएगा, माइनस का वन ट्वेंटी फाइव ऐसे आएगा, पांच दूना दस या तीस, तीस दूना साठ, यानी साठ वाई स्क्वायर ऐसे आया, और ये तीस और ये हो जाएगा डेढ़ सौ वाई। अब हमसे यहां खुल के कह रहा y का गुणांक बताइए, तो y का कॉफिशिएंट ये आ गया एक सौ पचास वाई आंसर आया। पहले बोलो हाँ, सभी लोग समझ गए होंगे, ठीक है। ये तरीका होता है चीजों को समझाने का और आंसर लाने का। चलिए अब थोड़ा सा अगर आप बचपन की यादों की ओर जाएं तो एक बार मैं कोशिश करता हूं, देखो फिर मुझे देखना पड़ता है इलेवन ट्वेल्थ का, क्योंकि दो हज़ार सात में मैंने ट्वेल्थ पास किया है, ठीक है। फिर भी हम कोशिश करते हैं कि x का गुणांक, जैसे आपने पढ़ा होगा N C R, N C R, N C R, N C R, N C R और, और P प्लस Q बराबर किसके, एक तरीके से N के। हम्म, थोड़ा सा मुझे समय दीजिए, थोड़ा सा समय, थोड़ा सा।
नहीं, इसको हम बाद में इस तरीके से चर्चा करेंगे, ठीक है, चिंता मत कीजिएगा, कभी ना कभी इसकी हम चर्चा कर देंगे। करने को तो फिर हम दिमाग लगाना पड़ेगा, वो अभी लगने वाला नहीं है, ठीक है। तो ये चीज आप समझ गए होंगे, जैसा ये क्वेश्चन है बता दिया। अब कहता है एक्स स्क्वायर का गुणांक बताइए, बाकी हम इसकी अलग से क्लास में बता देंगे, ठीक है, चिंता मत कीजिए। सिंपल सा इसको खोल लीजिए, तो ये हो गया eight x cube y cube और a cube b cube three a b two x plus y. यहां इसका इसमें गुणा कीजिए तो ये सिक्स ऐसे आ गया, एक्स नहीं बारह हो जाएगा, बारह एक्स स्क्वायर वाई, और जो अंदर ये गया तो ये हो जाएगा six x square x y square. हमसे एक्स स्क्वायर का गुणांक बोल रहा है, तो एक्स स्क्वायर का जो गुणांक होगा बच्चा ये दोनों होगा, ये दोनों होगा, ठीक है, यही इसका आंसर होगा, ठीक है। बारह वाई दो सौ चौदह का आंसर क्या होगा, बारह वाई होगा। पहले बोलो हाँ सर कोई दिक्कत नहीं। चलिए प्यारे दोस्तों दो सौ चौदह के बाद ये क्वेश्चन कहता पच्चीस ए स्क्वायर माइनस का नाइन का गुणनखंड क्या है। जब पच्चीस ए स्क्वायर माइनस का नाइन का गुणनखंड पूछा गया तो आप जान सकते हो कि a square minus b square की value a square minus b square, तो ये फाइव ए माइनस थ्री का मतलब ये और ये फाइव ए प्लस थ्री, इसका आंसर यही आएगा और कुछ नहीं आएगा। पहले बोलो हाँ। जैसे ये क्वेश्चन आजकल ज्यादा चलन में है, चीजों को सीखो मगर प्यार से।
यदि इतना बराबर इतना तो इससे के बराबर है, तो इसका मान क्या होगा। दोस्तों इसमें करना क्या है, इनका पहले गुणा ही कर दो। जब गुणा करोगे तो ये हो जाएगा four x square six x y eight x ऐसे सिक्स एक्स वाई ऐसे नाइन वाई स्क्वायर और बारह वाई, और माइनस का हो जाएगा टेन एक्स माइनस का पंद्रह वाई और माइनस का बीस। पहले बोलो हाँ। और ये जो चीज आएगी बराबर किसके, A x square plus B y square plus, चलो इसको बाद में लिख लेंगे। सेम क्वेश्चन अभी हाल ही के एनटीपीसी एग्जाम में आया हुआ है, एज it is, हो सकता है यही वैल्यू हो, ये भी है। फोर एक्स स्क्वायर ऐसे रखना है बच्चा, फोर एक्स स्क्वायर ऐसे, नाइन वाई स्क्वायर ऐसे, इसमें तो कोई चेंजमेंट नहीं है। यहां देखो ये छह दूनी बारह हो गया, यानी बारह एक्स वाई ऐसे, ये आठ है ये दस है, यानी माइनस का टू एक्स ऐसे हुआ, ये बारह वाई ये पंद्रह, तो माइनस का थ्री वाई ऐसे हुआ, माइनस बीस बराबर जीरो। अब इसका इक्वेशन से कंपैरिजन कर दो, जो कि लिखा हुआ है A x square B y square two g x two f y two f y और सी बराबर जीरो। यहां से आप देख सकते हो ए की वैल्यू चार हो गई, बी की वैल्यू नौ हो गई, जी की वैल्यू छह हो गई। एक second, two g x two h x g y two h x y two g x सही लिखा हुआ था, two f y plus c बराबर जीरो। एच की वैल्यू हो गई छह, जी की वैल्यू हो गई माइनस वन और एफ की वैल्यू हो गई माइनस का थ्री बाई टू और सी बराबर माइनस बीस। उठा के रखो तो जो हमें चाहिए उसमें हम रखेंगे। यहां लिखा है थ्री, ये जो चीज लिखी है उसे चलो यहां लिख देते हैं थ्री ऐसे g minus f minus c upon A b, यानी थ्री तो ऐसे रखना है, जी की वैल्यू जो कि माइनस वन है, एफ की value minus minus plus three by two हो जाएगा, सी की वैल्यू तो प्लस का बीस हो जाएगा और नीचे ए बी का मिलन छत्तीस हो जाएगा। तीन से ये बारह बार में गया, चालीस, तीन तिरालीस में से दो गया इकतालीस और ये चौबीस, इकतालीस बटा चौबीस is the right answer. याद रहे, अच्छे से सीखना है, हर एक चीज को सीखना है, तब आपको आंसर की प्राप्ति होगी। जो पढ़ेगा वही बढ़ेगा।
चलिए बाकी चर्चाएं बाद में, पहले इसको पढ़ लो, ठीक है, और बढ़िया से सीख लो, ठीक है। दोस्तों 216 के बाद 217 नंबर क्वेश्चन सीखिए, ठीक है, मगर प्यार से। क्या कहता है 217 में? कहता है यदि x cube plus two x square minus a x minus b विभाज्य है एक्स स्क्वायर माइनस वन से, तो a और b का मान ज्ञात कीजिए। देखिए जब ये equation x square minus one से डिविजिबल है, इसके जो फैक्टर होते हैं x माइनस वन और x plus one, देखा जाए तो x बराबर वन पुट करना पड़ेगा और x बराबर माइनस वन पुट करना पड़ेगा इस इक्वेशन में। जब आप पुट करोगे तो ये हो जाएगा, जैसे हम पहले पुट कर रहे हैं if x बराबर वन, x बराबर वन पे तो one plus two minus a minus b बराबर जीरो, क्योंकि डिविजिबल है, यानी a plus B बराबर तीन। पहली बात तो ये हो गई। दूसरे में जब हम x बराबर पुट कर रहे हैं क्या, minus one by minus one put कर रहे हैं, यहां लिख दो if x is equal to minus one लिख रहे हैं तो minus one plus two plus a minus b बराबर जीरो, यानी यहां से आ जाएगा a minus B बराबर माइनस का वन। जब इनको जोड़ेंगे बच्चा तो टू ए बराबर दो के, यानी a बराबर वन के, a बराबर वन के तो b बराबर टू के, a बराबर वन b बराबर टू, ऑप्शन नंबर सी में है और यही इसका आंसर होगा। याद रहे जितने बच्चे railway की तैयारी करते हैं chsl के क्वेश्चन भी लगाएं, जीवन उनका सुखमय होगा, अन्यथा स्वयं जिम्मेदार हो जाएंगे। ठीक है, प्यार से पढ़िए, मोहब्बत से सीखिए। 217 के बाद 218 नंबर, जी हाँ, ये क्वेश्चंस क्यों कराए जा रहे हैं, जिससे सबका भला हो। कहता है two x minus three y is a factor of, इनमें से ये किसका फैक्टर है? तो यहां पर जब two x minus three y किसी का फैक्टर होगा, यानी टू एक्स बराबर थ्री वाई होगा, यानी x बराबर थ्री वाई बाई टू होगा, और ये किसी भी इक्वेशन में रखते ही वो इक्वेशन को जीरो कर देगा, मतलब चाहे इसमें रखो, चाहे इसमें रखो, चाहे इसमें, चाहे इसमें, जीरो रख दे हो जाएगा। पर एक कॉमन सेंस की बात समझो, यहां सब प्लस है और ये वैल्यू उठाकर यहां रखोगे तो ये कहां से जीरो होगा, क्योंकि जब सारे पॉजिटिव हैं, ये भी सारे पॉजिटिव तो ये भी जीरो, या तो ए हो सकता है या सी हो सकता है। ये बात याद रखना, यही दो में से कोई जीरो हो सकते हैं, बाकी जब सारा समाज पॉजिटिव है, यहां कोई नेगेटिव सिंबल नहीं, तो क्या दिक्कत है, उठा के रखो पहले में ही, चार ऐसे रखोगे, नाइन वाई स्क्वायर बाई चार हो जाएगा, टू एक्स तो two three y by two हो जाएगा, माइनस का थ्री वाई हो जाएगा, नाइन वाई स्क्वायर हो जाएगा, माइनस का बारह, माइनस का बारह, थ्री वाई बाई टू और वाई। दोस्तों बहुत संयम से सीखेंगे, चार से चार गया, दो से दो गया, दो से ये छह बार में गया। अब ये देखिए ये हो गया नाइन वाई स्क्वायर हो गया, ये थ्री वाई हो गया और ये माइनस का थ्री वाई हो गया, ये प्लस का नाइन वाई स्क्वायर हो गया, छह त्रिक अट्ठारह जो कि माइनस का अट्ठारह वाई स्क्वायर हो गया। अब देखो क्या ये जीरो हो रहा है, अगर हो रहा है तो यही ऑप्शन नंबर ए सही, अगर नहीं हो रहा है तो फिर सी सही, मुद्दा खत्म, चेक करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, यही हो गया। तो ए और सी में हमें डिसाइड करना था, तो ए, ए का फैक्टर होगा two x minus three y. याद रहे इन्हें ऐसे ही करना होता है, तभी आप सीख पाओगे। प्यारे दोस्तों बहुत अच्छे से सीखिए और अच्छे से जानिए, ठीक है प्यारे दोस्तों, हर चीज को जानिए, बाकी चर्चाएं हम बाद में कर लेंगे, ठीक है। जैसे हमसे कहता है 219 में कि a x plus b y is a factor of, a x plus b y इसका फैक्टर कौन सा होगा। प्यारे दोस्तों ऑप्शन में शायद इसी का ही होल स्क्वायर कर रखा गया है, क्योंकि देखो सभी में स्क्वायर, तो यानी ए स्क्वायर एक्स स्क्वायर दोनों का गुणा two a b x y हो गया, साथ ही साथ बी स्क्वायर वाई स्क्वायर, यानी options number A is the right answer. A x, a square x square plus two a b x y plus b y, b square और y square. The factor of expression of this one, इसके फैक्टर चाहिए। यूट्यूब में हमने r s aggarwal की किताब पढ़ाई हुई है, वहां पर हमने क्वाड्रेटिक इक्वेशन के फैक्टर का तरीका बताया हुआ है, फिर भी आपको हल्का सा ज्ञान दे देते हैं। प्यारे दोस्तों जब इक्वेशन के साइन की बात हो, इक्वेशन के साइन और रूट्स की बात हो, अगर साइन इक्वेशन में प्लस प्लस है तो roots minus minus, minus plus है तो प्लस प्लस होगा, माइनस माइनस है तो प्लस माइनस होगा, और प्लस माइनस है तो माइनस प्लस होगा। याद रहे ये वैल्यू क्या है, ग्रेटर होनी चाहिए अपने पड़ोस से। पहले बोलो हाँ, अपने पड़ोस से, तो माइनस माइनस है तो ये प्लस माइनस होगा। यहां देखो बारह दूनी चौबीस हो गया, बारह दूनी चौबीस हो गया। अब एक चीज समझो, जो ये चौबीस हो गया बच्चा, बारह दूनी चौबीस, और 24 को ऐसा ब्रेक करना है कि 5 आ जाए, तो 8 त्रिका 24, ये स्टार्टिंग के 2 से भाग दे दीजिए, तो ये जो वैल्यू आएगी ये 4 आएगा और ये माइनस का थ्री बाई टू आएगा, यानी x माइनस फोर हो जाएगा। और ये जो x बराबर माइनस का थ्री बाई टू है तो इसको लिखा कैसे जाता है, तो ये टू एक्स प्लस का थ्री हो जाएगा, ये आंसर आएगा। ठीक है, याद रहे इन सब चीजों को सीखना है। और सेम क्वेश्चन अभी हाल ही में मैंने एनटीपीसी के कराए हुए, सेम एज इट इज। प्यार से पढ़िए, हमारे साथ पढ़िए। ठीक है, 220 के बाद 221 नंबर क्वेश्चन कहता है एक आयत का क्षेत्रफल A square minus B square, तो इसकी लंबाई ए प्लस बी, इसकी चौड़ाई ज्ञात कीजिए। सिंपल सा है, जब A square minus B square तो ए प्लस बी और ए माइनस बी के गुणे से ही, मतलब मल्टीप्लाई से ये आता है, यानी ए प्लस बी लंबाई दी गई है तो ये ए माइनस बी होगा, क्योंकि तभी दोनों का मल्टीपल ये होता है। कहता है three x square minus five x minus eight के गुणनखंड ज्ञात कीजिए। अभी थोड़ी देर पहला ही वाला क्वेश्चन हो गया प्यारे दोस्तों, आठ त्रिका ये चौबीस हो गया, पहले बोलो हाँ, माइनस माइनस है तो प्लस माइनस इसके रूट होंगे चौबीस, तो ये कहां से बनेगा, आठ त्रिका यानी आठ यहां तीन यहां, यहां तीन स्टार्टिंग में, उससे भाग देना पड़ेगा। ये भी x की वैल्यू होती है और ये भी x की वैल्यू होती है, तो तीन का यहां गुणा कर दोगे तो थ्री एक्स माइनस एट हो जाएगा, ये माइनस वन है तो x उधर जाएगा तो पॉजिटिव हो जाएगा, ये इसके फैक्टर होंगे। बोलो मगर प्यार से। कहता है यदि इतना और इतना को x बराबर तीन से विभाजित किया जाए समान शेषफल आए, यानी रिमाइंड जो इसका शेषफल है बच्चा वो समान आए। जब ये शेषफल समान आएगा से विभाजित किया जाए तो समान शेषफल बचता है, तो k का मान ज्ञात कीजिए। याद रहे अब हमें पुट करना होगा x बराबर तीन, x बराबर तीन हम पुट करेंगे और आंसर की ओर जाएंगे। तो तीन का क्यूब होता है सत्ताईस, सत्ताईस के, और दोनों बराबर होंगे क्योंकि समान रिमाइंडर है इसके, तो बराबर कर देंगे। तीन का स्क्वायर नौ, नौ चौको छत्तीस, तीन त्रिका नौ माइनस चार, ये सत्ताईस हो गया, माइनस का बारह प्लस का के। दोस्तों ये वैल्यू इधर आएगी यानी छब्बीस के हो जाएगा। बाकी ये आप देख रहे होगे पैंतालीस में चार गया इकतालीस और इकतालीस और ये पंद्रह, इकतालीस पंद्रह माइनस का छब्बीस यानी के बराबर आ गया माइनस का वन। यही हमें चाहिए था। इस क्वेश्चन का answer k is equal to minus one आएगा। ठोको लाइक, बोलो हाँ।
जैसे यहां कहता है कि x cube minus six x square plus a x plus b और x square minus three x plus two द्वारा विभाज्य है, तो a और b का मान ज्ञात कीजिए। पहले तो आपको x square minus three x plus two का फैक्टर निकाल लो, तो ये आएगा x माइनस वन और x माइनस टू। जी हाँ, मूलों का योगफल मूलों का गुणनफल यही होगा इसके फैक्टर। तो एक बार आपको इक्वेशन में x बराबर वन रखना पड़ेगा, तो one minus six plus a plus b बराबर जीरो, यानी a प्लस बी बराबर ये वैल्यू उधर ले जाओ तो प्लस का पांच आ जाएगा। या तो ऑप्शंस में देख लो किसमें दोनों को जोड़ने में प्लस का पांच आ रहा है, तो शायद नहीं, इसमें आ रहा है पांच, पहले बोलो, बाकी किसी में पांच नहीं आ रहा है। तो 224 में आप डायरेक्ट आंसर बता सकते हैं। अरे बोलो हाँ, 224 का आंसर यहीं से आप डी घोषित कर दो, फालतू में आप निकालोगे फिर दूसरा, भाई दोनों को जोड़ने में पांच आना चाहिए तो डी में आ रहा है, तो क्यों आप इधर उधर भटकोगे। बोलो बोलो, टेल टेल। चलिए प्यारे दोस्तों, 224 के बाद 225 नंबर, ठीक है, यहां से ये वाला टाइप का क्वेश्चन खत्म हो जाएगा, इसको समझते हैं दोस्तों। देखा जाए 2x माइनस थ्री यानी 2x बराबर थ्री के, तो x बराबर थ्री बाई टू और x बराबर माइनस टू। पहले में शेषफल सात आ रहा है, ये उठा के रख दो, तो मैं तो चलो यही उठा के रख दो। जब ये रखोगे बच्चा तो ये टू ऐसे हो जाएगा, तीन का क्यूब सत्ताईस बटा आठ ऐसे आया, प्लस ए ऐसे रहेगा और तीन का स्क्वायर नौ बटा चार। फिर देखा जाए यहां बी ऐसे और ये थ्री बाई टू हो गया, माइनस का two is equal to seven हो गया। बोलो हाँ। अब एक एक चीज को वेल मैनर हम लोग समझेंगे। जब टू से ये फोर टाइम्स गया, अब आप देखिए ये फोर टाइम्स गया तो आप एलसीएम पे भी फोकस कर सकते हैं, यानी 27 9 ए ऐसे, यहां एलसीएम लिया तो ये सिक्स बी आ गया और ये हो गया एट और सात चौक अट्ठाईस यानी 28 हो गया। बोलो हाँ। यहां पर जब देखेंगे तो nine a plus six b ऐसे रहेगा और ये 28 में 27 गया, एक इधर गया तो ये nine. This is the equation number one. आप चाहो तो यहीं पर वैल्यू पुट कर लो, क्यों टू इक्वेशन दूसरे नंबर को निकाल लो। अगर टू माइनस टू रखते हैं तो नौ दूनी अठारह और बारह कभी नौ नहीं आएगा। फिर तीन का सत्ताईस, सत्ताईस जो कि माइनस का होगा और प्लस का अठारह, प्लस का नौ नहीं आएगा। तीन और माइनस तीन सत्ताईस, ये यानी C is the right answer, three और माइनस थ्री। इक्वेशन नंबर टू निकालने की जरूरत नहीं पड़ी। पहले बोलो हाँ।